श्रीव सेनगे और से गौव मास्क को रोकने के प्रयास किये जा रहे हैं ऐसा ही एक मामला जलंदर में देख में आए जहां हिंदू प्रशेजुबा शक्ति मंच के संजीव प्राशत्वारा एक गुप्त सूचना मिली कि जलंदर के दकुहागा में एक व्यक्ति राहुल और उसका दो शम्षू गौव मास्क बेचने जा रहे हैं संजीव में बताया कि ये लोग बस्ती बावा खेल से ये मास्क लेकर आ रहे थे वही दूसरी और पुलिस का कहना कि संजीव प्राशन ने उन्हें बताया था कि रामा मंटी के दकुहा में गौव मास्क के सप्लाई हो रही है तो उन्हें दकुहा के पास नाकाबंदी की हुई थी दो व्यक्ति को रोकने पार उनमें से एक व्यक्ति भागया तलाशी के दुरान के पास से चार किलो गौव मास्क मिला पुलिस के मतावक राहल को गरफतार कर दिया गया है और एक पुलिस पार्टी को शम्षू और जिस जगह गौव मास्क से आ रहा था उस जगह भेज दिया गया है बेरो फिर अचानक है उस जलंद है कि मारवी एक ही आज हमें सुचना मिली थी कि कुछ लोग जो हैं गाएं और मैस का मास लेकर सप्लाई करते हैं और खुद भी खाते हैं तो पिछले एक मेने से हम लोग इनके बीचे लगे थे और आज यह हमें पकी इंफोर्मिशन मिलने के बाद हमने इनको पकड़ लिया है यह जहां इनका बताना है कि यह बाबाखेल से लेकर आ रहे थे और हमने इनको दुख होए के बास इनके प्लाट से पकड़ा है गर से पकड़ा है यह हमें दो आदमी मिले हैं साथ में एक आदमी जो रूहिल अपना नाम बताता है रूहिल और फराहुल बोलता है अपने मुझा आदमी मुझा लेकर नाम बताता है और नाम प्छेट को बेचते हैं लेकर वाबाखेलं को बेचते हैं महावड़ा एक साथे को संजीप राशर जी आड़ भी शूहिल बड़ लेक्तिती है एक डूपनदे को राहुल बरता है ने लेकर गड़ायों बड़ा जो तो आरेसी शंक्षू मोगे को देखके पुलिस में पाज़े गया है ते जड़ा राहू जाए गया है इन पुलिस ने रस्ट किता है तो तुनों करीब चार क्रियोग वागमाश कर रहा है बत की दिन हम कार्वाई चेका है तो सर किडी जगा तो लेका है से लिए बस ती बावा की दो